हेलो दोस्तों आज की स्टूडियो में अपको बताने वाला हूं कि पेंग कार्ट को बनाने में कितने पैसे लगते हैं और जो आप ओनलाइन केफे से जब पेंग कार्ट बनाते हो तो वो कितने पैसे आपको चार्ज करते हैं दोस्तों सिर्प लगते हैं 106 रुपे दोस्तों आप औलाइन पैसे बनासानी से कोई प्रोब्लम नहीं हो कि तो इसको फॉलो करके अच्छे से उसने सही से अच्छे से अच्छे से वीड्र करके संभिक करना होता है यदि उसमें आपने कुछ गलती की तो आपको प्रोब्लम आ सकती है वरना आपको नहीं आई कि और 106 रुपे में पेंकाज बनता है ओनलाइन और हर MP ओनलाइन वाले 106 रुपे में ही आपका पेंकाज बनाता है लेकिन वो आप से लेता है 200 या थी 300 अब दोस्तों 200 रुपे में पेंकाज नहीं बनते हैं यह बात आप लोग खुदी जानते होंगे तो दोस्तों जीने पेंकाज ओनलाइन बनाना नहीं आता वो लोग केफे पे जाके बनवा सकते हैं जो पड़े लिखे नहीं है लेकिन दोस्तों आप ही सोची यह 106 रुपे में पेंकाज बनता है और MP ओनलाइन वाले यह दोसों में भी बनाते हैं तो हम सोचेंगे कि चलो वहां से बनवा लेते हैं लेकिन दोस्तों वो जो है 200 से 300 रुपे चार्ज करते हैं जो बहुत जादा होता है यह बताब भी जानते हैं कई लोग बनवाते हैं जिने इन सब मामलों में नहीं पढ़ना रहता और जिन लोगों को बना रहता है वो उनलाइन बना लेते हैं जोस्तों मैंने खुद अपना और मेरे चोटे भाई का पेंकाज ओनलाइन बनाया था आप आकर यहां से लेकर चले जाए तो इसे करके आप ओनलाइन बना सकते हो दोस्तों आप पेशो की बात भी यह और उफर से आप यह ओनलाइन केफ़े पे से बनाते हो तो सारी जिम्मेदारी उनकी होती है तो आप चाहो तो नहां से बनवा सकते हो लेकिन अधिया आप खुद से बनाना चाहते हो तो आप ओनलाइन वीजियो देखके भी बना सकते हो अच्छे से कोई प्रोब्लम नहीं है और उसमें सिप 106 रुपे लगता है इस तरके से दोस्तों MP on-line वाले आप 191-200 पर जादा चार्ज करते हैं आप समझ सकते हो कार्ट को बनाने में 106 रुपे लग रहे हैं लेकिन वह आपसे ले रहे हैं 202-300 रुपे बहुत ज़ादा मार्जिन है दोस्तों इसमें उसमें का तो दोस्तों बस मैं आपको यही इस वीडियों बताने वाला था I think आपको समझ भी आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है यह आप यह वीडियो अब तक देख रहे हैं तो